Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter EveryDay. So dear friends, Lucknow university के स्टूडेंट्स को पता ही है कि ये जो आपकी यूनिट है वो सेकंड चल रही है, पेपर सेकंड की। जो पेपर सेकंड है आपका शिक्षा के मनोवैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य, ठीक है, तो ये उसकी यूनिट सेकंड चल रही है। यूनिट सेकंड में आपको चैप्टर सेवन मिलेगा, जिसमें हमने आ, कल थॉर्नडाइक का प्रयोग पढ़ लिया था, हमने पावलोव पढ़ लिया था, दो पढ़ लिए थे। आज हम स्किनर पढ़ेंगे, ठीक है। स्किनर के बाद फिर हम गेस्टाल्टवादी अंतर्दृष्टि का सिद्धांत पढ़ेंगे, वो हम नेक्स्ट क्लास में करने वाले हैं। और उसके बाद फिर हम गेने का क्रमबद्ध सिद्धांत पढ़ेंगे, ब्रूनर पढ़ेंगे, ठीक है। इनको पहले कंप्लीट कर लेंगे, आज इनको खत्म करने का प्रयास करेंगे। तो थॉर्नडाइक का प्रयोग हमने कल पढ़ा था। थॉर्नडाइक क्या है, थॉर्नडाइक ने किस पर प्रयोग किया था बताइए। एक बार थोड़ा पीछे चलते हैं, आप लोग भूल गए होंगे। थॉर्नडाइक ने किस पे प्रयोग किया था? थॉर्नडाइक ने बिल्ली पर प्रयोग किया था, ठीक है। और उन्होंने क्या किया था, एक भूखी बिल्ली को अंदर बांध दिया था और बाहर क्या किया था, एक मछली या मांस का टुकड़ा रख दिया था। बिल्ली उसके उसके लिए छटपटाती थी, कूदती थी और फिर वो खा लेती थी, ठीक है। पावलोव ने भी कुत्ते पर प्रयोग किया था, जिसकी गले में ऑपरेशन करके वो एक नली लगा दी थी और बीकर रख दिया था। तो इस प्रकार से पावलोव हो गया, थॉर्नडाइक हो गए। आज हम स्किनर पढ़ेंगे। स्किनर ने क्या किया था कि स्किनर ने दो प्रयोग किए थे। एक तो एक तो पहले उन्होंने ये देखिए चूहे पर प्रयोग किया था, दूसरा उन्होंने कबूतर पर प्रयोग किया था। तो स्किनर का यह क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत कहलाता है, ठीक है। चलिए, तो ये जो सिद्धांत है इनके कई नाम होते हैं, जैसे इसको ये भी लिख के आ सकता है कि स्किनर का सक्रिय अनुकूलित अनुक्रिया सिद्धांत भी लिख करके आ सकता है, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और कल वाली पीडीएफ और ये आज की पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, ठीक है। ये हमारे कुछ सोशल मीडिया हैंडल्स हैं और हमारा एक और चैनल है, आपसे रिक्वेस्ट भी है कि आप हमें यहाँ फॉलो कर लीजिए। दूसरा चैनल है, इसके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, ठीक है। यहाँ हम अपने ब्लॉग शेयर करते हैं। इंस्टाग्राम आईडी ये है, इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप चाहे तो हमें यहाँ फॉलो कर सकते हैं। Telegram channel link ये है, मतलब लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, ठीक है। यहाँ आपको पीडीएफ मिलती है। चलिए आगे बढ़ते हैं, सबसे पहले शुरू करते हैं स्किनर का सक्रिय अनुकूलन सिद्धांत। मैंने कल की क्लास में बताया था कि मैं कैसे पढ़ाता हूँ, पूरा डिटेल में समझाया हुआ है, दिखाया हुआ है, ठीक है। सो I hope कि आप समझते होंगे। सक, स्किनर का सक्रिय अनुकूलन सिद्धांत, स्किनर्स ऑपरेंट कंडीशनिंग थ्योरी। आप कहीं ना जाएं, कहीं कॉलेज नहीं जाना है, कुछ नहीं करना है, आप सिर्फ अगर हमारी क्लासेज लेते रहेंगे कंटिन्यू, बहुत बेस्ट कर पाएंगे। सक्रिय अनुकूलन अधिगम की एक पद्धति है, ये भी अधिगम जो सक्रिय अनुकूलन ये क्या है, लर्निंग का एक प्रोसेस ही है, पद्धति है, जिसका विकास अमेरिकी मनोवैज्ञानिक कौन, बी एफ स्किनर ने किया था। किसने किया था?
इसका विकास किसने किया था? अमेरिका के रहने वाले बी एफ स्किनर ने किया था। उनके अधिगम संबंधी विचारों का प्रसार 1932 के लगभग होने, उन, उनके जो भी लर्निंग से रिलेटेड जो भी उनके थॉट्स थे उनका प्रचार प्रसार कब होने लगा? 1932 के लगभग। उनकी दो पुस्तकें थी। कितनी? दो पुस्तकें। एक तो the behaviour, behaviour of organism थी, दूसरी बियॉन्ड फ्रीडम एंड डिग्निटी। ये दो उनकी प्रसिद्ध बुक हैं। व्यवहारवादियों की श्रेणी में स्किनर का नाम प्रमुख रूप से जाना जाता है। स्किनर ने दो प्रकार के व्यवहारों का वर्णन किया है। व्यवहार के प्रकार, उन्होंने दो प्रकार के व्यवहारों का वर्णन किया है। एक तो है आपका प्रतिक्रियात्मक व्यवहार, ठीक है, रिस्पॉन्डेंट बिहेवियर। दूसरा है सक्रिय व्यवहार, ऑपरेंट बिहेवियर। अगर एग्जाम में आप स्किनर का ये सक्रिय अनुकूलन सिद्धांत लिखने से पहले इतना ये लिख देते हैं और नीचे ये इतना बना देते हैं, आपके मार्क्स अपने आप बढ़ जाएंगे। ये नहीं कि आपने स्किनर का सक्रिय अनुकूलन सिद्धांत डाला और सीधा डाल दिया चूहे पर प्रयोग। कहानी तो सबको याद है चूहे की कि भाई क्या किया था उन्होंने, वो तो मैं अभी सुनाऊंगा, आपको याद हो जाएगी, हमेशा याद रहेगी, है ना। कबूतर की कहानी सुनाऊंगा, याद रहेगी, तो आप सीधा लिख देंगे चूहे पर प्रयोग। जी नहीं, उससे बढ़िया मार्क्स नहीं मिलेंगे। वो तो एग्जामिनर भी जानता है कि बच्चों को कहानी याद है, उसने लिख दिया चूहे का प्रयोग। आप थोड़ा सा छोटा सा एक चित्र बना देंगे, ठीक है। चित्र बना करके पहले आप ये लिखेंगे इतना, ये इंपॉर्टेंट होता है, इससे पता लगता है कि बच्चे को नॉलेज है। ये जो ऊपर पहले भूमिका बनाई जाती है, जो पहले अवधारणा लिखी जाती है, ये मेन होती है। इससे पता, इससे एग्जामिनर को पता लग जाएगा कि बच्चे को नॉलेज है, ठीक है। ये इतना, ये आप जरूर लिख देंगे, ठीक है। हालांकि इसको भी अलग-अलग करके डिस्कस किया गया है, लेकिन इसको डिस्कस करने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। आप सिर्फ क्या करेंगे, ये बना देंगे और ये लिख देंगे, ठीक है, आपके मार्क्स बढ़ जाएंगे। आगे बढ़ते हैं। तो क्या किया था इन्होंने, पहले तो ये देखिए, ये बॉक्स बना हुआ है, यहाँ पे एक चूहे को बंद किया गया है, ठीक है। तो स्किनर ने एक विशेष प्रकार का बक्सा बनवाया जिसको क्या कहा गया, स्किनर बॉक्स कहा गया था, ठीक है। क्रिया प्रसूत अनुकूलन चैम्बर नाम दिया था उन्होंने। किसने? स्किनर ने इस बॉक्स को क्या नाम दिया था, क्रिया प्रसूत अनुकूलन चैम्बर, ऑपरेंट कंडीशनिंग चैम्बर नाम दिया, ठीक है। और बाद में ये स्किनर बॉक्स के नाम से फेमस भी हुआ, ठीक है। इस बॉक्स में क्या था कि चूहे के, पहली बात तो चूहे को एंट्री के लिए एक द्वार बना था, एक क्या कहेंगे उसको, गेट लगाया गया, ठीक है। और इसमें एक लीवर भी लगा हुआ था जिसका बटन दबाते ही क्या हो जाता था, इसके अंदर रखी प्लेट में चूहे के लिए भोजन आ जाता था, ठीक। स्किनर ने एक भूखे चूहे को इसके अंदर भेज दिया, किसके बॉक्स के अंदर भूखे चूहे को डाल दिया। चूहा अंदर जाकर उछलने कूदने लगा और अचानक उसके पैरों से लीवर दब गया।
और जैसे ही लीवर दबता है तो प्लेट में तुरंत भोजन आ जाता है। चूहे ने क्या किया, उसकी मतलब भूख शांत हुई और वो आराम से बैठ गया। थोड़ी देर बाद जब उसे फिर से भूख लगी तो वो फिर से उछल कूद करने लगा, लेकिन फिर वो अचानक से बटन दबी, प्लेट में भोजन आ गया और वो चुपचाप बैठ गया, खाना मिल गया। तो इस प्रकार से चूहे को क्या मिला, पुनर्बलन मिला और वो लीवर के आसपास ही रहने लगा। अब उसको पता लग गया था कि मैं लीवर के आसपास रहूंगा तो यहीं से खाना आना है, ठीक है। बाकी और इसको थोड़ा जानते हैं, इसका प्रयोग पढ़ते हैं। स्किनर के प्रयोग देखिए। स्किनर द्वारा अधिगम पर किए गए दो प्रयोग बहुत प्रसिद्ध हुए हैं। कौन-कौन से? उसका पहला प्रयोग चूहों पर किया गया था और बाद में दूसरे प्रयोग में कबूतर पर कुछ भिन्न तरीके से प्रयोग किया गया था। कबूतर पर उन्होंने एक लाइट वाली बटन लगाई थी, लाइट पड़ती थी, बटन जलती थी, खाना आता था। वो प्रोसेस है, अभी आगे समझाएंगे। तो चलिए, चूहे पर प्रयोग क्या है कि मैंने थोड़ा बताया भी है। स्किनर ने चूहे का प्रयोग करने के लिए एक विशेष प्रकार का बक्सा बनवाया, जिससे उन्होंने नाम क्या दिया, क्रिया प्रस्तुत अनुकूलन चैम्बर, ऑपरेंट कंडीशनिंग चैम्बर। बाद में ये इस बक्सा स्किनर बॉक्स के नाम से फेमस हुआ। इस बक्से में चूहे के प्रवेश के लिए एक द्वार बना था जहां से चूहा घुस सकता है। एक लीवर भी लगा हुआ था जिसका बटन दबाते ही उसके अंदर की जो रखी हुई प्लेट है उसमें चूहे के लिए क्या आ जाता, भोजन आ जाता था। स्किनर ने एक भूखे चूहे को इसके अंदर बंद कर दिया। चूहा अंदर जाकर उछलने कूदने लगा क्योंकि वो भूखा था, और अचानक उसके पैरों से लीवर दब गया। अचानक से कैसे दबा? अचानक से उसके पैरों से लीवर दब गया, जिससे क्या हुआ, प्लेट में तुरंत भोजन आ गया। चूहे ने भोजन किया, भूख शांत हुई, चुपचाप बैठ गया। थोड़ी देर बाद फिर उसको भूख लगती है तो वह फिर से उछल कूद करने लगता है। फिर से अचानक उससे बटन दब जाती है और प्लेट में भोजन आ जाता है। दूसरी बार जब चूहे को भोजन मिल गया तो स्किनर ने देखा कि भूख मिटने से क्या हुआ, चूहे को पुनर्बलन मिला और वह लीवर के आसपास ही रहने लगा। अब उसको पता लग गया कि मैं यहीं पर रहूंगा तो मुझे भोजन मिल जाएगा। धीरे धीरे उसने लीवर को दबाकर भोजन प्राप्त करने की विधि सीख ली थी, क्योंकि अब उसको पता लग गया था कि मैं यहीं पर रहूंगा और इतनी दूर में रहने से मुझे भोजन मिलता है। तो वो धीरे धीरे एक नहीं, दो नहीं, चार नहीं, दस बार जब ऐसे प्रैक्टिस की, उसने कोशिश की, तो वो लीवर धीरे धीरे उसके पैर से दबने लगा। अब वो जान गया कि मैं इस लीवर के ऊपर पैर रखूंगा तो मुझे भोजन मिल जाएगा। तो धीरे धीरे उसने सीख लिया। ठीक है, ये हो गया। दूसरा प्रयोग उन्होंने किया था कबूतर पर। ये कबूतर को आप देख पा रहे होंगे, कबूतर पर उन्होंने प्रयोग किया था। ठीक है, अब पहले कबूतर का प्रयोग पढ़ते हैं, फिर इसका पूरा एनालिसिस करते हैं। देखिए, कबूतर का प्रयोग क्या हुआ इसमें? स्किनर का दूसरा प्रयोग एक कबूतर पर किया गया था। कबूतर के लिए बनवाए गए बक्से को कबूतर बॉक्स नाम से जाना जाता है। इस पेटिका में स्किनर ने क्या किया, एक भूखे कबूतर को भेज दिया और पेटिका में एक चाबी या फिर एक बटन लगा था जो प्रकाश की चमक, यानी कि उस पर अगर लाइट पड़ती थी तो बटन जो है वो प्रकाश की चमक पड़ने पर दिखाई देती थी। एक ला-, एक बटन लगी थी जिस पे लाइट पड़ेगी तो वो दिखाई देगी, अन्यथा वो दिखाई नहीं देगी। ठीक है, इस बॉक्स में ऐसी व्यवस्था की गई थी जिसमें बटन दबने पर कबूतर के लिए भोजन का दाना या यूँ कहें कि भोजन आ जाता था। ठीक है, चलिए, भूखा कबूतर पहले तो बॉक्स के अंदर इधर-उधर चक्कर काटता रहा, तभी एक विशेष व्यवस्था के द्वारा बटन के पास प्रकाश डाला गया, बटन पर लाइट डाली गई। प्रकाश की ओर आकर्षित होने के कारण उसने उसके पास चोंच मारना प्रारंभ, जब वहां पे लाइट पड़ी बटन के पास तो उसने, कबूतर ने वहां पे चोंच मारना शुरू कर दिया, है ना। उसको अजीब सा लगा कि यहाँ पे लाइट पड़ी है, हो सकता है मुझे यहीं से भोजन मिल जाए। तो इस क्रम में एक बार उसकी चोंच की मार से बटन दब गया और उसे दाना प्राप्त हो गया। चोंच मारता रहा, मारता रहा, अचानक से उसकी चोंच बटन पर पड़ जाती है, बटन दब जाती है, उसके लिए खाना आ जाता है। फिर क्या हुआ कि कबूतर को भ्रमित करने के लिए, उसको चौंकाने के लिए अलग-अलग जगह पर लाइट डाली गई। प्रकाश में किए गए इन परिवर्तनों से कुछ समय के लिए तो कबूतर प्रभावित हुआ, उसे मतलब थोड़ी देर तो उसको लगा कि हो सकता है जहाँ लाइट पड़ रही है वहाँ भी भोजन मिले, उधर उसने वहाँ भी चोंच मारी, उधर भी चोंच मारी, उधर भी चोंच मारी, खूब चोंच मारी, लेकिन बाद में भोजन मिलने से उसे पुनर्बलन मिल गया। अब वो धीरे-धीरे सीख गया कि यह भोजन वाले बटन की जगह चोंच पर चोंच मारना उसने सीख गया। अब वो जान गया कि अगर यहाँ पे लाइट पड़ती है तो भोजन मिलता है और बाकी कमरे में या इस बॉक्स में कहीं पे भी लाइट पड़े भोजन नहीं मिलना है। बाद में वह इधर-उधर प्रकाश चमकने पर भी उस, उसी बटन पर चोंच मारने लगा और खाना प्राप्त करने लगा। ठीक है, ये था कबूतर का प्रयोग, ठीक है, जिसको हम कबूतर बॉक्स के नाम से जानते हैं। आगे देखिए, अब ये जो प्रयोग थे इनके, इसका एनालिसिस करते हैं, निष्कर्ष निकालते हैं। देखिए क्या होता है। अपने उक्त दोनों प्रयोगों से स्किनर ने निष्कर्ष क्या प्राप्त किए। नंबर एक, अनुक्रिया करना प्राणी का एक स्वाभाविक गुण है। ठीक है, जब भी उसे कोई आवश्यकता होती है तो वह उसके अकॉर्डिंग क्रियाएं करना प्रारंभ कर देता है। आवश्यकताओं को साधारण रूप में प्रणोद या ड्राइव कहते हैं। जैसे चूहे और कबूतर के प्रयोग में भूख जो है वो चालक या प्रणोद का काम कर रही है। ठीक, अगर किसी अनुक्रिया के बाद सफलता प्राप्त होती है तो क्रिया करने वाले को क्या मिलता है? पुनर्बलन मिल जाता है उसको। ठीक है, और अनुक्रिया की शक्ति भी बढ़ जाती है। भाई जब उसको भोजन मिल जाएगा, उसको पुनर्बल मिलेगा, तो उसके अंदर अनुक्रिया एक्टिविटी करने की क्षमता भी बढ़ जाएगी। अनुक्रिया और सफलता के बाद बीच एक अनुबंधन हो जाता है। अनुक्रिया और सफलता जो उसे मिलती है एक्टिविटी करने के बाद, हाथ पैर चलाने के बाद जो उसे सक्सेस मिलती है, उसके बीच तो उस एक्टिविटी और उस सक्सेस के बीच में एक अनुबंधन हो जाता है जिसे क्रिया प्रसूत अनुबंधन कहा जाता है। यह अनुबंधन अधिगम प्रक्रिया को क्या बनाता है? स्थायी और दृढ़, यानी कि इस अधिगम अनुबंधन जो है इस लर्निंग प्रोसेस को क्या बना देता है? स्थायी बना देता है, मजबूत बना देता है। ठीक है, चलिए, तो एम एल बिगी ने क्रिया प्रसूत अनुकूलन को स्पष्ट करते हुए कहा है, क्रिया प्रसूत अनुकूलन एक अधिगम प्रक्रिया है जिसमें अनुक्रिया बार बार होती है और उसके अधिक अधिक होने की संभावना से क्रिया प्रसूत व्यवहार मजबूत हो जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। प्राणी द्वारा अनुक्रियाएं करने के लिए किसी उद्दीपक का होना आवश्यक नहीं है। ठीक है, ये हो गया। अब आगे बढ़ते हैं, तो ये इसके निष्कर्ष हो गए। अब देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, पुनर्बलन का क्या अर्थ है, इसके प्रकार बताइए। ये क्वेश्चन देखिए पूछा जा सकता है। पुनर्बलन होता क्या है, यहां से हम जानेंगे। स्किनर के प्रयोग में खाद्य पदार्थ ने चूहे को वांछित क्रिया करने के लिए बार-बार अभिप्रेरित करता है। स्किनर का जो प्रयोग है उसमें जो खाद्य पदार्थ है, जो भी चीज़ खाने वाली है या भोजन है, वह चूहे को एक्टिविटी करने के लिए क्या करता है, बार-बार अभिप्रेरित करता है। और यहाँ चूहे को खाना तभी प्राप्त होता है जब वह खटका दबा देता है। जब उससे खटका दबता है तब वो उसे भोजन मिलता है। अतः इस प्रयोग के आधार पर पुनर्बलन अनुक्रिया के उपरांत ही उत्पन्न होता है। जो पुनर्बलन है वो एक्टिविटी के उपरांत ही उत्पन्न होता है और यह प्राणी के व्यवहार को क्या करता है, बल देता है। डब्ल्यू एफ हिल कहते हैं पुनर्बलन अनुक्रिया का वह परिणाम जिससे भविष्य में उस अनुक्रिया के होने की संभावना में वृद्धि होती है, वही हमारा पुनर्बलन होता है। पुनर्बलन देखिए, पुनर्बलन के प्रकार देखिए। पुनर्बलन दो प्रकार, एक तो सकारात्मक, दूसरा नकारात्मक। सक्रिय प्रतिक्रिया की संभावना में वृद्धि करने में सहायक होता है और इसमें इस पुनर्बलन का प्रमुख उदाहरण क्या है, दंड है। इस प्रकार के पुनर्बलन से प्राणी बचना चाहता है, नहीं करना चाहता है। ठीक है, इसके बाद लास्ट वन क्वेश्चन हमारा बचा है, लास्ट वन नहीं है, इसके बाद शिक्षा में प्रयोग भी है। चलिए एग्जाम आ गए हैं तो ज़्यादा से पढ़, ज़्यादा पढ़ना है हमको, छोटी छोटी क्लास नहीं करनी है।
पुनर्बलन की सारणियां वर्गीकृत कीजिए। देखिए, स्किनर के अनुसार पुनर्बलन की सारणी का अर्थ है कि अनुक्रिया के उपरांत के पुनर्बलन किस क्रम एवं कितने समय में प्रदान किए जाएं। इसे सही क्रम में प्रस्तुत करने के लिए स्किनर ने चार सारणियां बांटी है। नंबर एक तो निश्चित अनुपात पुनर्बलन, इसमें एक निश्चित अनुपात में ही पुनर्बलन प्रदान किया जाता है। निश्चित समय अवधि पुनर्बलन, इस सारणी के अंतर्गत क्या होता है कि एक निश्चित समय के अंदर से पुनर्बलन प्रदान किया जाता है। और स्किनर ने अपने प्रयोग में 30 सेकंड से 10 मिनट तक के पुनर्बलन का यूज किया हुआ है। दो हो गई। थर्ड वन है हमारी शत प्रतिशत पुनर्बलन। प्रत्येक बार एक्टिविटी होने पर ही इस प्रक्रिया को पुनर्बलन प्रदान किया जाता है। स्किनर के अकॉर्डिंग इस पुनर्बलन से प्राणी किसी अनुक्रिया को बहुत जल्दी सीख लेता है, लेकिन पुनर्बलन समाप्त कर देने पर अनुक्रिया बहुत जल्दी गायब भी हो जाती है। आंशिक पुनर्बलन क्या होता है कि इसके अंतर्गत संयम और शुद्ध अनुक्रिया को महत्व नहीं दिया जाता, बल्कि अनिश्चित रूप से ही पुनर्बलन दिया जाता है। ठीक है, आज का लास्ट क्वेश्चन, <coughs> सॉरी, शिक्षा में प्रयोग। शिक्षा में प्रयोग देखिए, शिक्षा में प्रयोग, सक्रिय अनुकूलित अनुक्रिया सिद्धांत अथवा पुनर्बलन का शिक्षा में क्या प्रयोग है। ठीक है, देखिए सक्रिय अनुकूलित अनुक्रिया और पुनर्बलन का शिक्षा में क्या प्रयोग है, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट। जितने भी मैंने थॉर्नडाइक का भी शिक्षा में प्रयोग पढ़ाया था, थॉर्नडाइक के सिद्धांत का, पावलोव के सिद्धांत का भी शिक्षा में प्रयोग पढ़ाया था, और ये जो स्किनर है इसका सिद्धांत का भी हम शिक्षा में प्रयोग पढ़ रहे हैं, इंपॉर्टेंट है। नंबर एक तो क्या प्रयोग, नंबर एक तो पुनर्बलन का शिक्षा के क्षेत्र में प्रमुख महत्व है। अधिगम की प्रक्रिया, जो भी लर्निंग प्रोसेस होता है उसको मजबूत बनाने के लिए, स्थायी बनाने के लिए पुनर्बलन का प्रयोग शिक्षक को करना चाहिए। शिक्षक को छात्रों के समक्ष विषय वस्तु को छोटे-छोटे भागों के रूप में प्रस्तुत करना चाहिए। जो भी उसका सब्जेक्ट है, जो भी विषय वस्तु है, जो भी पढ़ाना है, उसको छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइड करके पढ़ाना चाहिए, क्योंकि इससे छात्र अत्यंत शीघ्रता और सरलता से सीख जाता है। ठीक है, शिक्षक इस सिद्धांत के द्वारा अधिगम में क्या सक्रियता पर बल दे सकता है। अध्यापक व्यक्तिगत भिन्नताओं को ध्यान में रख करके शिक्षण प्रदान कर सकता है कि कौन सा बालक किस लेवल का है, उसका आईक्यू लेवल कितना है, कितना वो गेन कर सकता है, कितना पढ़ सकता है, उसकी क्षमता कितनी है, जड़ बुद्धि है, मंद बुद्धि है, प्रतिभाशाली है, कैसा बालक। ये व्यक्तिगत भिन्नताओं को ध्यान में रख करके शिक्षण वो टीचिंग कर सकता है, पढ़ा सकता है।
पाठ्यक्रम, शिक्षण पद्धति, पद्धतियों और विषय वस्तु को छात्रों की आवश्यकताओं के अनुकूल बना करके जो टीचर है वो टीचिंग कर सकता है, छात्रों की आवश्यकताओं की पूर्ति कर सकता है। छात्रों ने कितना सीख लिया इसकी जानकारी छात्रों को दी जानी चाहिए, क्योंकि परिणाम की जानकारी अधिगम में सहायक होती है। अगर हमें रिजल्ट का पता लग जाएगा तो उससे पता लग जाएगा कि बालक कितना गेन कर रहे हैं, कितना बालक में अधिगम हो रहा है, कितना बालक सीख रहा है। बालकों को जटिल कार्य सीखने में इस सिद्धांत का प्रयोग किया जा सकता है। शिक्षक को छात्रों की वर्तनी सिखाने के लिए अपेक्षित अनुक्रिया का संयोजन करना चाहिए, जिससे बालक शब्द का शुद्ध उच्चारण करने के साथ ही उसे लिखना भी सीख जाए। तो ये था सक्रिय अनुकूलन, अनुक्रिया और पुनर्बलन का शिक्षा में क्या प्रयोग है। ठीक है my dear friends, आज की क्लास कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। टैली और इसकी जो पीडीएफ है वो हम यहाँ शेयर कर देंगे। कल जो थॉर्नडाइक पढ़ाया था, पावलोव पढ़ाया था और आज का स्किनर, ये सब हम वहाँ शेयर कर देंगे। हमारा एक और चैनल है एसपी सर ब्लॉग्स के नाम से, लिंक इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप यहाँ भी हमें फॉलो कीजिए प्लीज़, और जल्दी से यहाँ भी हमारे एक हज़ार सब्सक्राइबर्स हों और ठीक है, ताकि चैनल हमारा आगे बढ़ सके। आप लोग हेल्प कीजिए, हम आपके लिए इतनी मेहनत करते हैं तो आप लोग हमें यहाँ फॉलो कर सकते हैं ताकि ये भी चैनल हमारा आगे बढ़ जाए। लिंक इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, यहाँ हम अपने ब्लॉग शेयर करते हैं। ठीक है, इंस्टाग्राम का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, पीडीएफ आपको यहाँ मिलती है। आज की क्लास कैसी रही कमेंट करके जरूर बताइएगा। Thank you, मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट क्लास में, जिसमें हम लोग ब्रूनर गैने को कंप्लीट करने वाले हैं। एक दिन में ज़्यादा से ज़्यादा क्लासेज होंगी, चार से पाँच क्लासेज होंगी। आप बस कंटिन्यू बने रहिए, अपने लाइक कमेंट देते रहिए।